कंप्यूटर सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा MODEM डिवाइस के बारे में कि Computer Networking में MODEM डिवाइस क्या होता है, इसका क्या रोल है, एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस सभी चीज़ों को डिस्कस करूंगा MODEM के बारे में, एक एक डाउट क्लियर कर दूंगा। स्टार्ट करता हूं, MODEM होता क्या है। MODEM stand for modulator and demodulator. MODEM का पूरा नेम होता है Modulator demodulator. Modulator का एम ओ, Demodulator का डी ई एम, इसी को शॉर्ट में बोलते हैं modem. It is a network device that is placed between the computer system and telephone line. Modem network device होता है, ये एक नेटवर्क डिवाइस है जो कि कंप्यूटर सिस्टम और टेलीफोन लाइन के बीच में प्लेस होता है। आप मेरे फिगर को देख लो, यहाँ पे ये कंप्यूटर सिस्टम है और टेलीफोन लाइन है, इधर भी कंप्यूटर सिस्टम है, टेलीफोन लाइन है, और बीच में देखो MODEM है। ये MODEM का दोनों पार्ट है, ठीक है, तो ये बीच में ही रहेगा हमेशा। आगे का पॉइंट यहाँ पे देखो, it has two part, modulator and demodulator. Figure में मैंने आपको बताया, यहाँ पे देखो ये हो गया Modulator पार्ट पहला, सेकंड हो गया Demodulator पार्ट, दोनों का अलग-अलग काम है, ठीक है। Modulator क्या करता है, modulator convert digital signal to analogue signal, whereas demodulator convert analogue to digital signal. ये जो आपको सबसे पहले Modulator दिख रहा है ना, ये Modulator क्या करता है, जब ये सेंडर कोई डेटा भेजेगा ना तो इसका जो डेटा होगा वो डिजिटल के फॉर्म में होगा, डिजिटल सिग्नल के फॉर्म में। ये देखो, ये उसका फिगर भी है डिजिटल सिग्नल का। तो यहाँ से डेटा डिजिटल सिग्नल के फॉर्म में आएगा Modulator के पास। Modulator क्या करेगा, इसी डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट करेगा, और एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करने के बाद ये टेलीफोन लाइन, टेलीफोन वायर जो आपको दिख रहा है, इसमें एनालॉग सिग्नल ही जाएगा। तो यहाँ पे आपको Demodulator दिखेगा। फिर तो Demodulator क्या करेगा, इस एनालॉग सिग्नल को टेलीफोन वायर से लेगा और फिर से उसको डिजिटल में कन्वर्ट करेगा। यहाँ पे देखो डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर दिया और रिसीवर को डिजिटल डेटा दे देगा, क्योंकि कंप्यूटर सिस्टम जीरो वन समझता है डिजिटल के फॉर्म में डेटा। तो ये हो गया हमारा Modulator. इसमें ना दो बात आपको याद रखनी है कि जो MODEM होता है दो पार्ट में डिवाइड होता है, दोनों का अलग-अलग काम होता है। Modulator क्या करेगा, सेंडर से डिजिटल सिग्नल में डेटा लेगा, उसको एनालॉग में कन्वर्ट करेगा, टेलीफोन वायर से एनालॉग में जाएगा, Demodulator उस एनालॉग सिग्नल को उठाएगा, उसको डिजिटल में कन्वर्ट करके रिसीवर को दे देगा। हो गया हमारा काम। अभी इसका यूज़ क्या है आप वो देखो, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, it allow us to computer to connect internet. ये कंप्यूटर सिस्टम को अलाउ करता है इंटरनेट से कनेक्ट होने के लिए। बिना MODEM का आप एक कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्ट नहीं कर सकते, या फिर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में डिजिटली टू एनालॉग के फॉर्म में डेटा भी ट्रांसफ़र नहीं करते। अभी चलो इसका एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बता देता हूँ मैं आपको।
पहला एडवांटेज होता है हमारे MODEM का, ये क्या करता है, अगर सेंडर से मान लो डिजिटल सिग्नल में डेटा रिसीव कर रहा है तो रिसीवर के पास अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी में डिजिटल सिग्नल के फॉर्म में ही डेटा को पहुंचाता है, बीच में वो क्या कर रहा है इन लोग दोनों से कोई मतलब नहीं है। सेकेंड एडवांटेज कि अगर आपको बहुत ज़्यादा दूर डिस्टेंस में डेटा भेजना है तभी भी आप MODEM यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे वायर होगा, आपका डेटा ट्रांसफ़र करेगा। थर्ड एडवांटेज ये होता है इसका डेटा भेजने का ट्रांसमिशन स्पीड काफ़ी फास्ट होता है इसमें। और इसका डिसएडवांटेज क्या होता है कि आप इसमें ना बिना वायर का डेटा नहीं भेज सकते, यहाँ पे आपको वायर चाहिए होगा जिसे टेलीफोन लाइन आप बोल सकते हो, ठीक है। और ये होता है इसका डिसएडवांटेज कि जब बहुत ज़्यादा दूर ये डेटा भेजता है ना तो स्पीड थोड़ा सा कम हो जाता है, सामने के लिए बहुत फास्ट होता है लेकिन दूर के लिए ये स्लो हो जाता है। तो इस वीडियो में मैंने आपको क्या-क्या बताया, MODEM क्या होता है, full form उसका, उसका यूज़ फिगर में समझा दिया। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं तो SUBSCRIBE कर दीजिए।